Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे लिख कर ले लो, वो मना कर देगी। लिख कर ले लो, वो झूठ बोल रहा है। लिख कर ले लो, वो तुम्हारा काम नहीं करवाएगा। लिख कर ले लो, वो किसी से नहीं डरने वाला। ऐसे हिंदी के sentences को english में बोलने के लिए हम मार्क माय वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है लिख कर ले लो। इसका यूज़ हम तब करते हैं जब भी हम कोई ऐसी बात करते हैं जिस पर हम पूरा भरोसा करते हैं, जिसकी हम पूरी गारंटी लेते हैं। इसको लेकर sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले मार्क माय वर्ड आता है और इसके बाद हमारे सेंटेंस का मेन पार्ट आता है, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। अगर लिख रहे हैं तो ध्यान रखेंगे कि मार्क माय वर्ड को लिखने के बाद सबसे पहले कॉमा आएगा और इसके बाद ही हमारा मेन सेंटेंस आएगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। लिख कर ले लो, वो मना कर देगी। Mark my word, she will deny. Mark my word, she will deny. लिख कर ले लो, वो झूठ बोल रहा है। Mark my word, he is lying. Mark my word, he is lying. लिख कर ले लो, वे तुम्हारा काम नहीं करवाएंगे। Mark my word, they will not get your work done. Mark my word, they will not get your work done. लिख कर ले लो, वो किसी से नहीं डरने वाला। Mark my word, he is not going to get scared of anyone. Mark my word, he is not going to get scared of anyone. लिख कर ले लो, उसके पास पैसे थे। Mark my word, he had money. Mark my word, he had money. लिख कर ले लो, उसने यह जानबूझकर किया है। Mark my word, she has done it intentionally. Mark my word, she has done it intentionally. Intentionally का मतलब होता है जानबूझकर। अब एक सेंटेंस आपके लिए, लिख कर ले लो, वो नहीं आएगा। इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।